Mannara Chopra हो चुकी है इमोशनल। जैसे कि मैं लगातार आप लोगों को घर के अंदर की गॉसिप बता रही हूँ कि घर के अंदर क्या सब चीज़ें चल रही है और अभिषेक और मनारा की जिस तरीके से लड़ाई हुई, उसके बाद जो है लड़ाई के बाद मनारा जो है गार्डन एरिया में लेटी हुई थी और वहाँ पर जो है विक्की आया और विक्की देखता है कि मनारा इमोशनल हो रही है। विक्की को आते हुए देख के मनारा उठ रही होती है तो विक्की बोलता है कि नहीं यार, तू लेटी रह, तू रेस्ट कर। मनारा बोलती है सॉरी यार, कि मतलब कि वो उठ नहीं पाए। रिस्पेक्टली जो है मनारा ये बात बोलती है। फिर उसके बाद जो है ये सब चीज़ें <clears throat> जैसे कि लड़ाई झगड़ा हुआ, सब चीज़ें हुई और अब जो है मनारा ये सब चीज़ें खुद समझ रही है कि हाँ मैंने कहीं ना कहीं कुछ गलती कर दी है। इसलिए मनारा को भी जो है बहुत ज़्यादा फील हो रहा है कि भाई इस लड़ाई में मैं ही गलत थी, क्योंकि मनारा जो है इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेती है। क्यों मैं ये बात बोल रही हूँ? क्योंकि मनारा ने इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया है। जब वो अरुण से बात कर रही थी तब अरुण को बोला था मनारा ने कि आप मेरा उस लड़ाई में स्टैंड लेने नहीं आए। तो अरुण ने बोला कि भाई मेरे को पता चला कि तू गलत थी उस लड़ाई में। तो मनारा ने बोला कि हाँ भाई मैं गलत थी, अब मैं क्या करूँ, मैं गलत थी, अब मैं क्या करूँ। तो मनारा ने उस चीज़ को खुद एक्सेप्ट कर लिया है, जिस चीज़ से मनारा को बहुत ज़्यादा फील हो रहा है और बहुत ज़्यादा इमोशनल हुई हुई है। I hope Mannara के फैंस जो है काफ़ी ज़्यादा खुश होंगे मेरे ऊपर, क्योंकि मैं मनारा के बारे में बहुत अच्छा बोल रही हूँ। भाई अच्छा करेगी तो अच्छा सुनेगी, बुरा करेगी तो बुरा सुनेगी। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।